Hi guys, welcome back. आप सबको मालूम ही है कि गर्मियों की सब्जियां लगाने के लिए बीज बोने का समय आ चुका है और मेरी पिछली वीडियो में आपने देखा भी है कि मैंने टमाटर, बैंगन, शिमला मिर्च और हरी मिर्च के बीज सैपलिंग्स बनाने के लिए बो दिए हैं। ये ब्लू ड्रम देख रहे हो ना आप, इसमें मैं लगाऊंगी भिंडी। वैसे तो मेरे हर पॉट की मिट्टी काफ़ी हेल्दी, काफ़ी लाइट, काफ़ी भुरभुरी होती है, फिर भी जब एक सीज़न की सब्जियों का मौसम ओवर हो जाता है, मैं ट्राई करती हूँ कि हर पॉट की मिट्टी को पूरी तरह से निकाल दूँ, छत पर फैला दूँ और फिर एक दिन उसको धूप लगवा दूँ और कुछ अच्छे अच्छे काम अपनी मिट्टी के लिए फिर से कर दूँ, ताकि फिर से सब्जियाँ अच्छे से हों मेरे पॉट्स में और हेल्दी भी हों। इस पॉट को कल मैंने पूरी तरह से खाली कर दिया था और एक बड़ा पॉलीथिन बिछाकर इसकी मिट्टी को उस पर फैला दिया था। पूरा दिन उस मिट्टी को अच्छे से धूप लग गई, मिट्टी काफ़ी स्टेरिलाइज हो गई। आप सबको ही पता है कि सूरज की धूप चीज़ों को रोगाणुमुक्त कर देती है। शाम को फिर मैंने कुछ मिट्टी अराउंड दो तीन इंच इस पॉट में वापस डाल दी और बाकी की इस बड़े टब में भर दी। वो इसलिए कि मैं आपको बताना चाहती थी कि मैं इस तरह के बड़े पॉट को भरने के लिए किस तरह अपने kitchen waste यानी कि सब्जियों और फलों के छिलकों को इस्तेमाल करती हूँ। पहले तो ये बता दूं कि ये पॉट काफ़ी बड़ा है, तो इसमें kitchen waste डालने से पहले मैं वो सब organic फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइड्स इतनी मिट्टी में भी डाल दूंगी, क्योंकि एक बार जब ऊपरी सतह पर बीज डल जाएंगे तो उसके बाद हम नीचे की मिट्टी को डायरेक्टली कुछ नहीं कर सकते। तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक मुट्ठी सरसों की खली, एक मुट्ठी नीम खली, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो मुट्ठी vermicompost. हल्दी पाउडर की वजह से हमारे पौधों पर चींटियां या छोटे-छोटे कीड़े नहीं आते हैं। इन सबको अच्छे से मिट्टी के साथ मिक्स कर देती हूँ। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें ये फलों और सब्जियों के छिलके। ये है मेरी किचन से इकट्ठा हुआ दो दिन का वेस्ट। वेस्ट तो Friends अब इसको कहने का एक्चुअली मन ही नहीं करता, क्योंकि डीकम्पोज होकर ये हमारे terrace garden के लिए ब्लैक गोल्ड का काम करता है। इसको यहाँ अच्छे से फैलाकर मैं इसके ऊपर यहीं से निकाली हुई मिट्टी फिर से भर दूंगी। Friends, मैं इस मिट्टी में कल सो करूंगी भिंडी के बीज। जब तक भिंडी के पौधों की जड़ें नीचे तक पहुंचेंगी तब तक ये सारे छिलके डिकम्पोज होकर खाद में परिवर्तित हो चुके होंगे और मेरे पौधों को अच्छे से बढ़ने के लिए नरिश करेंगे। मिट्टी भरने के बाद ऊपर से फिर इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ दो मुट्ठी सरसों की खली, डेढ़ दो मुट्ठी नीम खली और तीन से चार मुट्ठी vermicompost.
इन सबको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। जितनी मिट्टी मैंने इस पॉट से निकाली थी उतनी नहीं यूज़ हुई दोबारा से इसको फिल करने में, काफ़ी बच भी गई है, वो मैं दूसरे पॉट्स को फिल करने में यूज़ कर लूँगी।
भिंडी के लिए पॉट फिल कर लिया तो सोचा कि ये सारे लाल हुए टमाटर भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ। इन टमाटर के पौधों में अभी अच्छे से हो रहे हैं टमाटर, तो इनको अभी मैं यहीं रहने दूंगी, पर गर्मियों की सब्जियों के कुछ बीज भी यहाँ लगा दूंगी, क्योंकि अगर वो काम अभी नहीं किया तो लेट हो जाएगा और ये टमाटर के पौधे भी नहीं निकाल सकती अभी। तो जब तक वो बीज जो यहाँ लगाऊंगी स्प्राउट होकर छोटे पौधे ही बनेंगे, तब तक टमाटर के पौधों को उखाड़ने का समय भी हो जाएगा। आपके साथ सारी डिटेल्स शेयर करूंगी Friends.
Friends आई तो थी ये वाला पॉट भरने की भिंडी लगाऊंगी कल इसमें, और ये देखो ये टमाटर भी लेकर जा रही हूँ इतने सारे। तो यही तो है terracegardening का मज़ा। अगर आप अच्छे फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और कुछ नहीं तो सिर्फ अगर आप गोबर की खाद और vermicompost ही डालोगे ना, उसी से आपका बहुत बहुत सही हो जाएगा। मतलब हल्दी डाल दो कभी कभी, प्याज का पानी, घर से ही सब चीज़ें लेकर। तो ये देखो इतने सारे टमाटर, और इतने सारे organic टमाटर लेकर कौन खुश नहीं होगा। तो अब ये कल मैं लगाऊंगी इसमें भिंडी के बीज। तो भिंडी के बीज डायरेक्ट लगते हैं, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, वो उसकी सैपलिंग्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो ये काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है टब, काफ़ी ज़्यादा वो है, पॉट जो है सही है बिल्कुल। तो इसमें मैं अराउंड छः पौधे लगा दूंगी, मतलब छः बीज लगा दूंगी इसमें। और कल मैं लगाऊंगी, आपके साथ शेयर भी करूंगी सब कुछ। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं लेके आती रहती हूँ। मेरे वीडियोस होती हैं होम ऑर्गेनाइजेशन पे, terracegardening पे और योग पर। तो चलो करते हैं अब गुड बाय, जल्दी मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सब लोग अपना बहुत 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 ध्यान रखना। Bye friends.